आज हम आपके साथ आयुर्वेद की एक ऐसी जड़ी बूटी या एक ऐसी औषधि के बारे में बात करने वाले हैं जिसके बारे में बहुत कम लोगों ने सुना है। आज हम बात करने वाले हैं यवक्षार के बारे में। क्या आपने इसका नाम कभी सुना है? और अगर सुना है और इसके फ़ायदे जानते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे यवक्षार के बारे में। ये एक बहुत ही अच्छी औषधि है जिसका इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो ये शरीर से लगभग 200 से भी अधिक बीमारियों को जड़ से ख़त्म करने में आपको काफ़ी मदद करती है। इसको किस तरीके से बनाया जाता है ये भी विधि हम आपको बतलाएंगे। इसके अलावा अगर आप इसको लेना चाहें तो ये कहाँ से मिल सकती है ये भी हम आपको आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे। सबसे पहले बात करेंगे हम इसके फ़ायदों के बारे में। तो ये जो है उन लोगों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है जिन लोगों को बहुत लंबे समय से किडनी से जुड़ी समस्याएं हैं या लीवर से जुड़ी हुई समस्याएं हैं या शरीर में वात, पित्त और कफ तीनों दोषों से आप परेशान हैं या तीनों में से किसी एक दोष से भी आप परेशान हैं। बहुत लंबे समय से अगर जोड़ों में दर्द की दिक्कत है तो उसके लिए भी ये आपको काफ़ी लाभ देती है। इसकी तासीर गर्म होती है और ये जो है उन लोगों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होती है जिन्हें दमा, अस्थमा या साइनस की समस्या रहती है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि इसे बनाने का तरीका क्या है, क्योंकि जब बनाने का तरीका हम जानेंगे तभी ये जान पाएंगे कि इसे लेने का तरीका क्या है। तो इसे बनाने के लिए ज़रूरत होती है अच्छी क्वालिटी के जौ की, जिसके पूरे पंचांग का इस्तेमाल इसे बनाने के लिए किया जाता है। तो इसके पंचांग को अपने अच्छे से साफ़ करना है और साफ़ करने के बाद इसे किसी साफ़ कढ़ाई में डाल करके अच्छे से जला लेना है, यानी कि इसकी राख बना ली जाती है। इसे जलाने के बाद जो भस्म बनती है उसमें लगभग उसी की मात्रा का छः गुना पानी डाल करके अच्छे से मसल लिया जाता है किसी मिट्टी के बर्तन में डाल करके, और फिर इसे रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ दिया जाता है। अगले दिन इस पानी को निथार लिया जाता है किसी सूती कपड़े की मदद से और फिर इसी प्रोसेस को लगभग 21 बार तक किया जाता है। इसके बाद जो सूखी हुई औषधि बचती है, यानी कि जो सूखा हुआ हिस्सा बचता है, उसे ही यवक्षार कहा जाता है। ये विधि थोड़ी सी लंबी होती है, इसीलिए घर पर कम लोग करना ही इसे पसंद करते हैं। अगर आप चाहें तो इसे आप बहुत आसानी से किसी अच्छे आयुर्वेदिक स्टोर से या ऑनलाइन स्टोर से ख़रीद सकते हैं। तो यवक्षार लेने के बाद आपने किस तरीके से इस्तेमाल करनी है, किस किस रोग के लिए किस तरीके से लेनी है, चलिए अब आपको ये बताते हैं। अगर आपको अस्थमा की समस्या है तो ऐसे में आधी ग्राम की मात्रा में यवक्षार का जो पाउडर होता है, यानी कि जो भस्म होती है, ये लेनी होती है और साथ में आपने थोड़ी मात्रा में यानी कि दो चुटकी आपको चाहिए होती है सौंठ और दो ही चुटकी आपको चाहिए होता है काली मिर्च का पाउडर, सौंठ का पाउडर और काली मिर्च का पाउडर। और इसे आपने गुनगुने पानी या ताज़े पानी के साथ रोज़ाना दिन में किसी भी समय लेना होता है। इससे आपको दमा, अस्थमा, साइनस की समस्या में काफ़ी लाभ मिलता है।
अगर आपको मूत्र से संबंधित समस्याएं हैं, किडनी में किसी तरह का इन्फेक्शन है या किडनी की पथरी की समस्या से आप परेशान हैं, तो ऐसे में इसका आधा ग्राम जो ये पाउडर होता है ये, और साथ में आपने लेना होता है लगभग दो से तीन ग्राम की मात्रा में गोखरू का पाउडर, या फिर आप इसके गोखरू की सूखी औषधि होती है उसको भी ले सकते हैं। दो गिलास पानी के साथ इसको पका लें। पकते पकते जब लगभग ये तीस एम एल की मात्रा में रह जाता है तो आपने इसका सेवन करना होता है सुबह खाली पेट। ऐसा करने से मूत्र से संबंधित जितनी भी समस्याएं हैं वो दूर हो जाती हैं। इसके अलावा अगर आपको पथरी की समस्या है तो मात्र दो हफ्ते में पथरी टूट कर निकल जाती है। अगर आप हाई ब्लड प्रेशर की समस्या से या नसों के ब्लॉकेज से परेशान हैं तो ऐसे में आधा ग्राम इसका पाउडर लेना होता है और साथ में आपको चाहिए होती है आधा ग्राम की मात्रा में ही अजवाइन। इन दोनों को मिला करके अगर गिलोय के सत के साथ, यहाँ पर गिलोय का जो सत आप लेंगे वो दो ग्राम की मात्रा में लेंगे, इसका अगर इस्तेमाल किया जाता है तो इससे आपको काफ़ी लाभ मिलता है। अगर आप जोड़ों के दर्द से परेशान हैं तो ऐसे में भी यवक्षार का थोड़ा सा पाउडर आपने लेना है दो से तीन ग्राम की मात्रा में, और साथ में आपको चाहिए दो से तीन ग्राम की मात्रा में सौंठ का पाउडर। इन दोनों को मिला करके अगर आप सुबह खाली पेट गुनगुने पानी या ताज़े पानी के साथ लगातार दो हफ्ते तक लेते हैं तो इससे आपको जोड़ों के दर्द में काफ़ी आराम मिलता है। अगर आप बहुत लंबे समय से लीवर से जुड़ी हुई समस्याओं से परेशान हैं या लीवर को मजबूत करना चाहते हैं तो ऐसे में कलमी शोरा लेना है आपने मात्र और मात्र आधे ग्राम की मात्रा में, और साथ में आपने आधा ग्राम की मात्रा में इस्तेमाल करना है यवक्षार का। दोनों को मिलाकर के अगर सुबह खाली पेट आप लेते हैं तो इससे लीवर में नई जान आती है, लीवर मजबूत होता है, फैटी लीवर की समस्या भी दूर होती है। जिन लोगों को पीलिए की समस्या रहती है उन लोगों को भी इसका इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि ये शरीर से खून की कमी को दूर करके पीलिए की समस्या को जड़ से ख़त्म करने में आपको काफ़ी मदद करता है। आप इसके पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके काढ़े का इस्तेमाल भी आप आसानी से कर सकते हैं। लेकिन उन लोगों के लिए ये थोड़ा नुकसानदायक होता है जिनके शरीर में पित्त की मात्रा ज़्यादा बढ़ी हुई होती है, क्योंकि तासीर में गर्म होता है। जिनके शरीर में ऑलरेडी पित्त ज़्यादा बढ़ा हुआ है उन्हें इसे लेने में थोड़ी दिक्कत, उल्टी, उबकाई या सीने में जलन जैसी समस्याएं उन्हें हो सकती हैं। तो अगर आपके शरीर में पित्त की मात्रा ज़्यादा है तो ऐसे में आप इसका या तो कम मात्रा में सेवन करें या अपने चिकित्सक की मदद के साथ ही इसका सेवन करें। अलावा अगर आप बहुत लंबे समय से किसी गंभीर बीमारी की समस्या से परेशान हैं, उसके लिए दवाइयाँ ले रहे हैं या गर्भवती महिलाएं हैं या छोटे बच्चे, तो अपने डॉक्टर की सलाह के साथ ही इसका सेवन करें। अगर आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, जानकारी पसंद आई हो, तो प्लीज़ इसे सभी के साथ शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye, नमस्कार।